हेलो दोस्तों, मैं हूं पप्पू और आज इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं टॉप टेन क्वेश्चन जो कि Rog Aur Unse Parbhavit Ang पर है। कहीं ना कहीं ये कई बार पूछा जाता है, तो इसलिए मैंने सारा का सारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन उठाया है। तो एक एक चीज़ को आप ध्यान से देखिएगा। क्षय रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ऑप्शन ए फेफड़ा और अस्थि, ऑप्शन बी आंत, ऑप्शन सी है आंख और ऑप्शन डी है मस्तिष्क। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फेफड़ा और अस्थि। दूसरा क्वेश्चन, टाइफाइड से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ऑप्शन ए है आंत, ऑप्शन बी है यकृत, ऑप्शन सी है आंख और ऑप्शन डी है हड्डी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आंत, ऑप्शन ए राइट आंसर। तीसरा क्वेश्चन, मोतियाबिंद से कौन सा अंग प्रभावित होता है? ऑप्शन ए आंख, ऑप्शन बी फेफड़ा, ऑप्शन सी नाक और ऑप्शन डी जीभ। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आंख। ओके। चौथा क्वेश्चन है, ग्लोकोमा से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ऑप्शन ए है आंख, ऑप्शन बी फेफड़ा, ऑप्शन सी दांत और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आंख। पांचवा क्वेश्चन, रतौंधी से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ऑप्शन ए है त्वचा, ऑप्शन बी है फेफड़ा, ऑप्शन सी है पेट और ऑप्शन डी है आंख। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आंख। छठा क्वेश्चन है, जेरेथेलिमा से कौन सा अंग प्रभावित होता है? ऑप्शन ए है आंख, ऑप्शन बी है फेफड़ा, ऑप्शन सी है तंत्रिका और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आंख। सातवां क्वेश्चन, अबिंदुकता से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ऑप्शन ए है आंख, ऑप्शन बी है मस्तिष्क, ऑप्शन सी है यकृत और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ओके आंख। आठवां क्वेश्चन है, स्ट्रोक से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ऑप्शन ए है मस्तिष्क, ऑप्शन बी है छोटी आंत, ऑप्शन सी है नाक और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मस्तिष्क। नवा क्वेश्चन है, ट्रैकोमा से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ऑप्शन ए है आंख, ऑप्शन बी है त्वचा, ऑप्शन सी है गला और ऑप्शन डी है जीभ। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आंख।
अंतिम क्वेश्चन है कि मेनिया रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ऑप्शन ए है तंत्रिका, ऑप्शन बी है फेफड़ा, ऑप्शन सी है मस्तिष्क और ऑप्शन डी है सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। यहाँ पर जितने भी मैंने प्रश्न आपको करवाए हैं ये सभी के सभी कहीं ना कहीं कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे किसी भी प्रकार का एग्जाम हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो आपको देखने को मिलेगा।